किसी भी तरह की थकान, कमजोरी, अनिद्रा, खून की कमी या बच्चों के तेज दिमाग करने के लिए ये laddu काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होता है। इस laddu को आप रोज सुबह सुबह एक laddu ले लें और साथ ही में गुनगुना दूध आप लेंगे ना तो सात दिन में ही इसके फायदे दिखने शुरू हो जाते हैं। तो इस रेसिपी को आप फुल वॉच करें और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें।
Hello guys, welcome back to my channel. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही बढ़िया रेसिपी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं।
इस laddu को बनाने के लिए मैंने यहाँ dryfruits का यूज किया है। तो आधा कप हमने बादाम लिया है, थ्री फोर्थ कप हमने Pumpkin seed लिया है और थ्री फोर्थ कप हमने Pista का यूज किया है। साथ ही में हमने एक बड़ा कटोरी का यूज किया है, उससे भरकर हमने ड्राई कोकोनट का यूज किया है, जो लच्छे वाली कोकोनट आती है ना, उसका इस्तेमाल किया है। ये मार्केट में आपको मिल जाएगा और यदि नहीं मिल रहा है तो आप ड्राई कोकोनट को ग्रेट करके यूज कर सकते हैं। साथ ही में हमने एक बोल, बड़ा बोल का यूज किया है, उससे भरकर खजूर लिया है। ये जो Dates आता है ना, उसका इस्तेमाल किया है। और Dates को हमें इस तरह से बीच से कट कर लेना है और इसके जो सीड्स होते हैं ना, उसे अलग कर देना है। तो इस तरह से हमें सारे Dates को सीड से अलग कर दिया है और इसे हम ग्राइंडर जार में डालकर ग्राइंड कर लेंगे। हमें इसका फाइन पेस्ट बनाकर रेडी करना है। तो पेस्ट बनाने के लिए आप चाहें तो इसमें पानी का यूज़ थोड़ा सा कर सकते हैं। मैंने तीन से चार चम्मच पानी यूज करके इसे फाइन पेस्ट बनाकर रेडी कर लिया है। अब एक कढ़ाई में हमें आधा चम्मच घी लेना है और घी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे dryfruits. Dryfruits को हमें पाँच से छः मिनट के लिए रोस्ट करना है। रोस्ट करने से एक तो laddu में बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है और ये जो laddu है ना, आप चाहें तो लंबे समय के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। तो बस हमें पाँच से सात मिनट के लिए इसे रोस्ट करना है और जब भी आप इन सारी चीज़ों को रोस्ट करें ना, तो आप फ्लेम को लो ही रखें। लो फ्लेम पे ये जलता नहीं और बहुत अच्छे से रोस्ट हो जाता है। इस laddu को बनाकर आप काफ़ी लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं और हर दिन आप एक laddu खाएं और गुनगुने दूध के साथ जब आप लेंगे तो सात दिन में इसके फायदे आपको दिखना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ देखिए हमारा ये जो dryfruits है अच्छे से रोस्ट हो गया है, तो हम इसे निकाल लेंगे और फिर से हमें उसी कढ़ाई का यूज करना है और जो हमने कोकोनट रखा है ना, उसे हमें इसमें डालकर दो से तीन मिनट के लिए रोस्ट करना है। हम कोकोनट को ज़्यादा रोस्ट नहीं करेंगे, नहीं तो फिर इसे घी रिलीज होना स्टार्ट हो जाएगा। मतलब जो कोकोनट का तेल होता है ना, वो रिलीज होगा और फिर laddu का टेस्ट खराब हो जाता है। हमें इससे केवल मॉइस्चर निकालना है। तो आप देखेंगे हाथ से टच करके तो हल्का सा क्रिस्प होगा ना, तभी आपको गैस को बंद कर देना है। और जो भी चीज़ें हम देखिए रोस्ट कर रहे हैं ना, वो लो फ्लेम पे रोस्ट कर रहे हैं। तो बस दो से तीन मिनट ही नारियल को रोस्ट करना है।
और हम यहाँ सारी चीज़ों को रोस्ट करके बना रहे हैं, जिससे कि हमारा laddu लंबे समय तक चले। तो आप चाहें तो ज़्यादा क्वांटिटी में इसे बनाकर स्टोर करके रख लीजिए और हर दिन एक laddu आप एक गिलास दूध के साथ यूज कीजिए तो काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद ये laddu होता है। यहाँ देखिए हमारा कोकोनट अच्छे से रोस्ट हो गया है, तो अब हम इसे भी निकाल लेंगे और फिर से उसी कढ़ाई का यूज करेंगे और इसमें डालेंगे आधा चम्मच और देसी घी। देसी घी देखिए मेल्ट हो गया है, तो अब हम इसमें जो हमने खजूर का पेस्ट बनाकर रखा है ना, उसे ऐड कर लेंगे। तो यहाँ जो हमने खजूर में तीन से चार चम्मच पानी ऐड किया है ना, जब इस तरह से आप खजूर को घी में भुनिएगा ना, तो जो भी पानी है उसका मॉइस्चर निकल जाएगा और हमारा laddu काफ़ी लंबे समय तक स्टोर भी होकर रह जाएगा। तो यहाँ बस खजूर को हमें चार से पाँच मिनट के लिए और अच्छे से मिक्स करते हुए भून लेना है। इस laddu को हर तरह के लोग खा सकते हैं, मतलब जो डायबिटीज़ पेशेंट है ना वो भी खा सकते हैं, क्योंकि इसमें हमने चीनी गुड़ किसी भी चीज़ का यूज नहीं किया है। सारे dryfruits का यूज करके ही इस laddu को बनाने वाले हैं। और ये जो खजूर रहता है ना, तुरंत ही खून की कमी को दूर करता है और पूरी थकान को भी हटा देता है, मतलब जो भी आपके अंदर थकान है उसको तुरंत दूर करता है। और ये जो सारे dryfruits हैं ना, सभी में अलग-अलग गुण होते हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। हमने बादाम का यूज किया है, कोकोनट का यूज किया है, तो ये सारे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। यहाँ देखिए जो dryfruits था ना, उसे हमने ग्राइंड करके यूज किया है, जिससे कि ये बाइंड होने में भी काफ़ी हेल्पफुल होगा और खाने में भी इसका टेस्ट अच्छा लगेगा। आप चाहें तो इन सारी चीज़ों को साबुत भी बना सकते हैं या फिर आप इसमें अपने मनपसंद dryfruits को भी ऐड कर सकते हैं, जैसे काजू, किशमिश या जो आपको और भी dryfruits पसंद है ना, इसमें ऐड करके इसे बना सकते हैं। तो अब हमें इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो अभी फ्लेम को ऑफ भी कर सकते हैं, क्योंकि सारी चीज़ें पहले से ही अच्छे से रोस्ट है। तो यहाँ मैंने गैस को बंद कर दिया है और अब हमें इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इस मिश्रण को ठंडा कर लेना है। ठंडा करने के लिए आप चाहें तो इसे नॉर्मल होने दे सकते हैं या फिर आप फ़ैन के नीचे इसे ठंडा कर सकते हैं। तो मैं इसे फ़ैन के नीचे ठंडा कर रही हूँ। साथ ही में मैंने एक कप सफ़ेद तिल का यूज किया है, तो इसे मैंने आयरन तवा पे इस तरह से रोस्ट कर लिया है। रोस्ट करके यूज करने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसमें। और ये जो सफ़ेद तिल होता है ना, इसकी जो तासीर होती है वो गर्म होती है और काफ़ी ज़्यादा ये Immunitybooster भी होता है और काफ़ी ज़्यादा Cold में ये फ़ायदेमंद भी होता है। तो बस इसे भी हमने ऐड कर लिया है और इस मिश्रण को हम पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे, क्योंकि इसे बाइंड करने में कोई दिक्कत नहीं आती है। जो हमने खजूर का यूज किया था ना, उसका जो पेस्ट बनाया था, उसकी वजह से ये सारी चीज़ें काफ़ी अच्छे से बाइंड हो जाता है। तो आपको अब laddu बनाने के लिए हाथों में घी लगा लेना है और इस तरह से आप इसे गोल गोल शेप दे सकते हैं। जितना बड़ा आपको साइज रखना हो, छोटा बड़ा, आप अपने अकॉर्डिंग इसे बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है और काफ़ी ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। बच्चे बड़े सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो यहाँ देखिए मैंने इस तरह से laddu बनाकर रेडी कर लिया है। तो बहुत ही आसानी है इसे बनाना, बहुत ही आराम से बन सकता है, बहुत ही इजी रेसिपी है और काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी है। इस laddu को आप डेली शाम या सुबह एक खाकर गुनगुने दूध के साथ इसे लीजिएगा तो बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो एक laddu इसे खा लीजिए और 1 कप आप गुनगुने दूध के साथ इसे 7 दिन तक लगातार लेकर देखिए, काफ़ी ज़्यादा आपको फ़ायदा दिखना शुरू हो जाएगा। तो आज की मेरी रेसिपी यदि पसंद आती हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए जिससे मेरे नए नए रेसिपीज आप तक पहुंचते रहे। तो इस रेसिपी को जरूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आज की मेरी रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलेंगे किसी और नए रेसिपी में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।